अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखने जा रहे हैं कि अगर बच्चे अपनी कहानियाँ खुद लिखें तो वो डेफिनेटली उनकी रियल स्टोरीज़ होंगी। आ, उनका उनको फ़ायदा क्या है, बच्चों को क्या अपनी जो ज़ाती तजुर्बात हैं उनके ऊपर कहानी लिखनी चाहिए या नहीं लिखनी चाहिए। यहाँ हम एक शुरू करेंगे एग्जाम्पल से, और एग्जाम्पल से पहले मैं आपको बताऊंगी जितने हमारे काउंसलर्स हैं और जितने प्रोफेशनल्स हैं, चाहे वो काउंसलिंग के हों चाहे वो साइकोलॉजिकल काउंसलर्स हों, वो ये बताते हैं कि हमें कहानियाँ एक ऐसा तरीका है, चाहे वो आप पढ़ें चाहे वो आप लिखें, उसके थ्रू बच्चे अपने बहुत से स्ट्रेसेस से, ट्रॉमा से आ, निकल आते हैं। और that is a very good way to deal with your own trauma अगर आप उसको राइट डाउन करते हैं, किसी कहानी या नरेशन में करते हैं। पहली चीज़ तो ये कि जो आपके अंदर चल रहा होता है आप उसे कागज़ पे ले आते हैं, तो आपके अंदर बहुत सी एंजाइटी और एनर्जी है जो है वो आप पेपर को ट्रांसफ़र कर देते हैं, और जब आप उसे पब्लिश करते हैं तो वो एनर्जी बहुत से लोग पढ़ते हैं और उसके बाद वो आपसे रिलेट करते हैं, आप उनसे रिलेट कर सकते हैं। पहली चीज़ ये कि आप अकेले नहीं हैं। सो, यहाँ पे एक स्टोरी I am back and with revenge, it is written by Michelle. और मिशेल की कहानी ये है कि वो जब चार साल की थी तब से वो स्कूल में बुली हो रही थी, डिफरेंट किस्म की बुली से गुजर रही थी, और उस बुली की वजह से डेफिनेटली वो डिफरेंट किस्म के स्ट्रेस से, एंजाइटी से और डिप्रेशन से गुजर रही होंगी। उन्होंने बहुत से मेथड यूज़ किए ताकि वो डिप्रेशन और एंजाइटी से बाहर आ जाएं। आ, लेकिन जो सबसे अच्छा मेथड उनको लगा जिससे उनका डिप्रेशन और एंजाइटी और स्ट्रेस कम हुआ वो ये था कि उन्होंने अपनी ही कहानी लिखी। जब वो ग्यारह साल की थी तो उन्होंने डिसाइड किया कि मेरे साथ जो कुछ हुआ है I am going to write it down in a story, it's a true life story. आज जब मिशेल पंद्रह साल की हुई तो उन्हें पता चला कि उनकी जो बुक है उसके वन पॉइंट वन मिलियन रीडर्स जो हैं वो मौजूद हैं, और that was surprising. क्या फ़ायदा होता है आ, अपने ही इवेंट्स को, अपने ही एक्सपीरियंसेस को लिखने का, कहानियों की शक्ल देने का, बच्चों की रियल कहानियाँ, उनके जो रियल इवेंट्स हैं। सबसे पहला हमें फ़ायदा ये होता है कि आप उस जो ट्रॉमा है जो आपको, आप जिससे गुज़र रहे हैं, जिसको आपने एक्सपीरियंस किया है, आप उससे हील हो सकते हैं। वही चीज़ कि जो आपकी अंदर की एनर्जी है वो पेपर के ऊपर आ जाती है, और जिस तरीके से आपका ट्रॉमा आपकी लाइफ को इफ़ेक्ट करता है उसका इफ़ेक्ट कम हो सकता है, जो कि बहुत ज़रूरी है and it is a part of a healing process. बग़ैर हीलिंग के उस ट्रॉमे का इफ़ेक्ट आपकी लाइफ पे और आपकी लाइफ जैसे दूसरों से कनेक्ट हो रही है आ, उसको डेफिनेटली इफ़ेक्ट करता है। सो, अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती जाती है कि बच्चे जब अपने एक्सपीरियंस को पेपर के ऊपर लिख रहे होते हैं तो वो बुनियादी तौर पे दोबारा जाते हैं, दोबारा अपनी मेमोरी में रिकॉल करते हैं कि उनके साथ क्या हुआ था। आ, उस रिकॉल के अंदर वो एक्चुअली एग्जामिन कर सकते हैं कि वो सिचुएशन क्या थी और उसमें क्या क्या इवेंट्स हो रहे थे और उसके क्या आउटकम आए, और क्या कोई और तरीका हो सकता था कि अगर मैं किसी और तरीके से रिएक्ट करता, कोई और सेफ़ और हेल्दी वे होता जिसके थ्रू मैं यहाँ से निकल सकता था, कोई और सिचुएशन के अंदर ट्विस्ट होना चाहिए था या मुझे इस चीज़ का पता होना चाहिए था।
तो बुनियादी तौर पे बच्चे रिफ्लेक्ट करते हैं कि व्हाट हैपेंड और उसको कैसे बेहतर तरीके से हैंडल कर सकते थे। तो जब वो सिचुएशन को दोबारा से रिकॉल करते हैं तो they actually get a control over it. उस सिचुएशन में जो डिफरेंट करेक्टर्स हैं वो उनको डिफरेंट तरीके से लिखते हैं, किसी की पावर कम कर देते हैं, अपनी स्ट्रैटेजीज फाइंड आउट करते हैं। इस तरीके से उन्हें कंट्रोल जो है उसके ऊपर आता है और वो उस ट्रॉमा से ओवरकम कर पाते हैं। आ, सबसे बेहतरीन तरीक़ेकार क्या होता है बच्चों को लिखने की तरफ लाने के लिए कि वो अपनी ही कहानी लिखें। सपोज़ करें कि आपके स्कूल में आपके पास एक बच्चा आता है और वो आपसे शेयर करता है कि आज वो इस ट्रॉमा से गुजरा या उस बुली से गुजरा और या या किसी बुरे इंसिडेंट से गुजरा, तो वो एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी होती है टीचर के पास कि उस बच्चे को कहे कि आप मेरे पास आए, thank you so much, definitely I am going to help you out. और उसके साथ ही उसे कहे कि आप जो भी एक्सपीरियंस आपने फेस किया है write it down on a paper, और डेफिनेटली वो जो भी उसका एक्सपीरियंस है वो एक बेहतरीन कहानी बन सकता है। It can be a good plot, उसमें टेंशन भी है, उसमें रेजोल्यूशन भी वो बच्चा लिखेगा और डेफिनेटली उससे उसका जो ट्रॉमा है वो हील अप होगा और दूसरे बच्चे पढ़ेंगे और वो कहानी जो है बुनियादी तौर पे ये एक मैसेज देगी कि it is a real life problem. इसके साथ बच्चे के अंदर एक थिंकिंग कैपेबिलिटी डेवलप होती है कि वो दोबारा उस सिचुएशन को जाता है, उसको देखता है और देखने के बाद उसे अपने तरीके से रीहैंडलिंग करता है और हो सकता है सिचुएशन को बेहतर तरीके से लिखे या जो उसने एक्ट किया उस सिचुएशन में उसमें वो और उसको बेहतर तरीके से लिख सकता है कि सिचुएशन को के अंदर में इस तरह बेहतर तरीके से एक्ट कर सकता था। तो इस तरीके से बच्चे का जो है वो कंट्रोल जो है परसेप्शन ऑफ सिचुएशन के ऊपर वो बढ़ता चला जाता है और बच्चे की अपनी अंडरस्टैंडिंग जो है वो अपने इवेंट के बारे में मज़ीद बेहतर होती चली जाती है।